नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रोहत भारतिय टीम के पूर्व स्टार आलराउंडर यवराज सिंग ने विराट कोहली को एक लेटर लिखा जिसमें उन्होंने बहुत सी इमोशनल यादें साजा की थी इसके साथ यून्होंने विराट को एक गोल्डन बूट भे गिफ्ट में भेज़ा था जिसके बाद वो खबरें सामने आई थी और हमने आपको बताया था कि किस तरीके से यवराज सिंग ने एक एमोशनल होने वाला एक लेटर विराट कोहली के लिए लिखा है और उसमें उन्होंने लिखा है कि तुम हमेशा मेरे लिए चीकु रहोगे और दुनि दुश भी लिखा है वह हम आपको बताते हैं कि विराट कोहली ने क्या कुछ यवराज सिंग को रिप्लाई करते हुए लिखा है विराट कोहली ने ट्टर पर पोस्ट शेयर करते हुए लिखा यूविपा इस प्यारे से लेटर के लिए धन्यवाद कैंसर से आतक की वापफ सिर्फ क्रिकेट से जुड़े लोगों के लिए ही नहीं, बलकि अन्य लोगों के लिए एक प्रेंडाप हो गई, आप हमेशा दर्यादल रहे हैं, और आप अपने आसपास के लोगों की देख भाल करते हैं, मैं आपकी खुशियों की काम ना करता हूँ, भगवान भला करे, बंधा मिला कर चलता था, वह आप खुद नई जनरेशन के लिए लिजन बन गया है, फिल्ड पर तुम्हारा पैशन और अंसाशन और इस खेल के प्रत तुम्हारा समरपन, देश के हर युवा को बैट उठाकर ब्रुजर्सी में खेलने के लिए अंस्पैर करेगा, तुमने हर साल अपने क्रिकेट के लेवल को बढ़ाया है, और इस शांदार खेल में कई उपलब्धियां हासिल कर चुके हो, तुम महान कप्तान और जबर्जस्त लीडर रहे हो, मेरे लिए तुम हमेशा चीकू रहोगे और दुन्या के लिए किंग कोहले, तो आप ये समझ सकते हैं कि इसी का रिपलाई अब विराट कोहली ने अपने अंताज में यवराज सिंग को दिया है और उन्होंने कहा है कि आपका इतना प्यारा मेसेज लिखने के लिए उसका मैं शुक्रिया आदा करता हूँ और आपने जो जंग लड़ी के अंसर की, वो जंग दुनिया के लिए ये बताने के लिए काफी है कि किस तरीके से एक आदमी या एक खिलाडे अपने जिंदगी में कभी हार नहीं मानता है और वो कुछ भी कर सकता है अगर वो ठान ले उन्होंने इसके साथ ये भी लिखा कि भगवान आपका भला करें रब राखा फिलाल जिस तरीके से आज के उस चिठी पर अब रिप्लाई करते हुए ये मैसेज लिखा है उस पर आपका क्या कुछ कहना है अपनी राख कमेंड कर हमें जरूर बताया